नमस्कार दोस्तों, मैं विक्रम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल नियर बाय Study. और आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आया हूं Bihar SSC Inter Level 2023। जी हाँ, तो Bihar SSC Inter Level 2023 का RUKMINI Test Series. जी हाँ, तो RUKMINI Test Series हमने Practice Set नंबर 1 जो है पिछले वीडियो में कर लिया है। जी हाँ, तो पिछले वीडियो में कर लिया है। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के ऊपर टिप करके वो वीडियो देख सकते हैं। और आज का ये वीडियो जो होने वाला है वो Practice Set नंबर 2 के बेसिस पे होने वाला है। जी हाँ, तो Practice Set नंबर 2 हम आज के वीडियो इस वीडियो में करने वाले हैं और इसमें टोटल 75 GK और GS के क्वेश्चंस होने वाले हैं, जो कि बिल्कुल फुल सॉल्यूशन, डिटेल सॉल्यूशन के साथ हम आज ये वीडियो करने वाले हैं। जी हाँ, तो बिल्कुल डिटेल सॉल्यूशन के साथ ये वीडियो करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, समय को ना गवाते हुए स्टार्ट करेंगे इस वीडियो को। और स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल नियर बाय Study को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ साथ बगल वाला बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके। और दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा, ज़्यादातर लोगों को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। जी हाँ, ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। तो दोस्तों, आज जो है आपका टेस्ट सीरीज 2 होने वाला। क्या होने वाला है? टेस्ट सीरीज 2, यानी कि टेस्ट सीरीज 1 हमने कर लिया पिछली वीडियो में, टेस्ट सीरीज 2 आज के इस वीडियो में करने वाले। तो चलिए स्टार्ट करेंगे पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है, जी हाँ, तो पहला क्वेश्चन में जो कहा जा रहा है खानवा का युद्ध। जी हाँ, तो खानवा का युद्ध किसके बीच, यानी कि किसके और राणा सांगा के बीच लड़ा गया? तो दोस्तों, खानवा का युद्ध जो है, जी हाँ, तो खानवा का युद्ध जो है बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया। जी हाँ, तो बाबर और राणा सांगा के बीच जो है ये युद्ध लड़ा गया। अगर बात किया जाए, जी हाँ, तो अगर बात किया जाए कि खनवा का युद्ध, जी हाँ, तो खनवा का युद्ध तो बाबर के बीच में। अगर बात करें बाबर की, तो बाबर जो है, जी हाँ, तो बाबर जो है 1526 ईस्वी में आया था। कब आया था? 1526 ईस्वी में आया था। और सबसे पहले जी हाँ, तो सबसे पहले जो है 1526 ईस्वी में, कब? 1526 ईस्वी में पानीपत की पहली लड़ाई लड़ा। कब लड़ा? 1556 ईस्वी में। किसके किसके बीच? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। जी हाँ, तो इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। अगर दूसरी युद्ध की बात करें तो 1527 में कब लड़ा गया? 1527 ईस्वी में कब क्या लड़ा गया? खनवा का युद्ध। क्या लड़ा गया? खनवा का युद्ध, जो कि किसके किसके बीच लड़ा गया? तो बाबर और राणा सांगा के बीच। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, बाबर ने जितने भी युद्ध लड़े लगभग सारे ही युद्ध इन्होंने जीते। अगर बात करें 1528 ईस्वी की, किसकी? 1528 ईस्वी की, तो इसने जो है चंदेरी का युद्ध लड़ा। किसके बीच लड़ा? तो मेदिनी रॉय। किसके बीच? मेदिनी रॉय और बाबर के बीच ये युद्ध लड़ा। अगर बात की जाए 1529 की, कब? 1529 की, तो 1529 में इसने घाघरा का युद्ध लड़ा। क्या लड़ा? घाघरा का युद्ध। किसके किसके बीच? तो महमूद लोदी। किसके? महमूद, या तो महमूद लोदी और बाबर के बीच लड़ा गया। और इसमें भी जो है बाबर क्या हो गया था? जीत गया था।
जी हाँ दोस्तों, बाबर इसमें भी क्या हो गया था, जीत गया। अगर बात करें, जी हाँ तो अगर बात करें 1530 ईस्वी की, कब की बात की जाए 1530 ईस्वी की, तो 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हो गई थी। क्या हो गई थी? बाबर की मृत्यु हो गई थी। जी हाँ दोस्तों, बाबर की मृत्यु हो गई थी और इसके बाद बाबर खत्म हो गया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है औरंगजेब ने, जी हाँ तो औरंगजेब ने किस की अवधि के दौरान मुगल साम्राज्य पर शासन किया, यानी कि औरंगजेब का शासनकाल क्या था? तो औरंगजेब का जो शासनकाल था सोलह से लेकर के 1707 ईस्वी तक। कब तक? सोलह से लेकर के 1707 ईस्वी तक जो है आपका क्या औरंगजेब का कार्यकाल रहा। जी हाँ तो औरंगजेब का कार्यकाल जो है सोलह से लेकर 1707 ईस्वी तक रहा। अगर बात की जाए औरंगजेब का, तो औरंगजेब का जो राज्याभिषेक जो है वो दो बार हुआ था। क्या हुआ था? दो बार हुआ था। पहला जो है क्या, पहला जो है सोलह में हुआ था। कब हुआ था? सोलह में। और दूसरा जो है सोलह सौ उनसठ में हुआ था। कब हुआ था? सोलह सौ उनसठ में। पहला राज्याभिषेक जो है आपको आगरा में हुआ था, दूसरा राज्याभिषेक जो है इसका दिल्ली में हुआ था। कब हुआ था? तो सोलह सौ उनसठ ईस्वी में दिल्ली में और सोलह सौ अंठावन ईस्वी में आगरा में हुआ था। जी हाँ, तो अगर इसके गुरु की बात की जाए, जी हाँ तो औरंगजेब के गुरु की बात की जाए तो मीर मुहम्मद हाकिम। कौन थे? मीर मुहम्मद, जी हाँ तो मुहम्मद हाकिम थे। कौन थे? मीर मुहम्मद हाकिम जो है इसके गुरु थे। जी हाँ तो इसके गुरु थे। कौन थे गुरु? तो मुहम्मद हाकिम जो थे औरंगजेब के गुरु थे। अगर बात किया जाए कि औरंगजेब, तो औरंगजेब ने सिक्कों पर कलमा खुदवाया था। क्या खुदवाया था? औरंगजेब ने सिक्कों पर कलमा जो है वो खुदवाया था। और साथ ही साथ नौरोज त्योहार, जी हाँ तो नौरोज त्योहार इसी ने शुरू किया था। किसने? औरंगजेब ने ही जो है नौरोज त्योहार शुरू किया था। जी हाँ तो नौरोज त्योहार शुरू किया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है, जी हाँ तो हमारा अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है यूएस, जी हाँ तो यूएस यानी कि यूनाइटेड स्टेट का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो यूनाइटेड स्टेट के राष्ट्रीय खेल की बात की जाए तो इसका जो राष्ट्रीय खेल जो है वो बेसबॉल है। क्या है? यूनाइटेड स्टेट का राष्ट्रीय खेल जो है वो क्या है? बेसबॉल है। अगर बात किया जाए बेसबॉल की, तो बेसबॉल जो है 1800, जी हाँ तो 1846 ईस्वी में, कब? 1846 ईस्वी में सबसे पहले इंग्लैंड में, कहाँ? इंग्लैंड में जो है वो खेला गया था। कहाँ खेला गया था? इंग्लैंड में सबसे पहले खेला गया था। जी हाँ तो सबसे पहले इंग्लैंड में जो है वो खेला गया था। बढ़ेंगे अगले ऑप्शन की ओर। तो अगर बात किया जाए, जी हाँ तो अगर बात किया जाए रग्बी फुटबॉल, जी हाँ तो रग्बी फुटबॉल तो स्कॉटलैंड का जो राष्ट्रीय खेल जो है, कहाँ? स्कॉटलैंड का जो है आपको राष्ट्रीय खेल जो है वो रग्बी है। क्या है? रग्बी फुटबॉल है। क्या है? रग्बी फुटबॉल है। अगर बात किया जाए राजस्थान राजस्थान का राजकीय खेल, तो राजस्थान का राजकीय खेल जो है वो क्या है? आपका बास्केटबॉल है। क्या है? राजस्थान का राष्ट्रीय खेल क्या है? बास्केटबॉल है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है कि भारतीय संविधान, जी हाँ, तो भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति का आयोग से संबंधित है? तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति से क्या है आपका संबंधित है। तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति से जो है 338, जी हाँ, तो 338 जो है वो संबंधित है। 338 में जो है वो क्या बताया गया है कि अनुसूचित जनजाति आयोग का इससे क्या किया गया है? संबंध किया गया। और 338 ए में, जहां तो 338 ए में जो है अनुसूचित जाति आयोग का अनुच्छेद वर्णित है। और ये जो है किसके द्वारा? पैंसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नब्बे के द्वारा क्या किया गया था? जोड़ा गया था। पैंसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नब्बे के द्वारा जो है इसे जोड़ा गया था, यानी कि इसे संशोधित करके 338 का ए जो है वो जोड़ा गया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है? भारत की, जी हाँ, तो भारत की आकस्मिकता निधि का संरक्षक कौन होता है? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, भारत की आकस्मिकता निधि का जो संरक्षक होता है वो कौन होता है? आपका राष्ट्रपति होता है। कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। और भारत का आकस्मिकता निधि जो है अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ, सॉरी दोस्तों दो सौ सड़सठ, किसमें? अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में जो है वर्णित है। किसमें? अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में वर्णित है। और इसमें जो तो आकस्मिकता निधि में जो है कुछ पैसों को संग्रहित किया जाता है। जी हाँ, तो कुछ पैसों को संग्रहित किया जाता है। अगर बात किया जाए 2000, जी हाँ, तो 2021-22 की, जी हाँ, तो 2021-22 की, तो 2021-22 में जो है आकस्मिकता निधि में जो रुपये रुपये थे वो तीस हजार करोड़, कितने थे? तीस हजार करोड़ रुपए जो थे वो आकस्मिकता निधि में संचित थे। मैं आपको बता दूं कि इसमें जो है, जी हाँ, तो इसमें जो है समय के अनुसार यानी कि स्थिति के अनुसार रुपयों को बढ़ाया जाता है। जी हाँ, तो रुपयों को बढ़ाया जाता है। और आकस्मिकता निधि जो है किसी भी, जी हाँ, तो किसी भी आकस्मिक घटना के वक्त प्रयोग किया जाता है, यानी कि आपातकाल के वक्त जो है प्रयोग किया जाता है। और इसको प्रयोग करने का हक जो है पूरी तरीके से राष्ट्रपति को होता है। किसको होता है? राष्ट्रपति को होता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब आयोजित किया गया था, जहां बैठक में उपस्थित सभी 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने की संकल्पना लिया था। जी हाँ, तो छब यानी कि सबसे पहले बोला जा रहा है कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब आयोजित किया गया था, तो कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जो है 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को, जी हाँ, तो 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जो है लाहौर अधिवेशन आयोजित किया गया था, जिसमें जो है 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने की संकल्पना ली गई थी। जी हाँ, तो 26 जनवरी को मनन की ये स्वतंत्रता की संकल्पना ली गई थी। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न बोला जा रहा है, जिन्होंने भारत में लोगों की योजना तैयार की। जी हाँ, तो जिन्होंने भारत में लोगों की योजना तैयार की, तो यानी कि एक आर्थिक योजना कौन तैयार किया था? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा एम एन रॉय। जी हाँ, तो एम एन रॉय ने जो है भारत में आर्थिक योजना तैयार किया था। तो कब तैयार किया था? तो इस योजना योजना को जो है 1945 ईस्वी में। कब तैयार किया गया था? 1945 ईस्वी में जो है एम एन रॉय ने तैयार किया था। अगर बात किया जाए भारत में पहली आर्थिक जनगणना की, तो पहली आर्थिक जनगणना जो है आपको 1977 में, कब हुआ था? 1977 में किया गया था। और राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन जो है आपको 1938 ईस्वी में, राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन जो है 1938 में किया गया था। और एक महत्वपूर्ण योजना आ जाता है यहाँ पे 1950 में, 1950 में जो है जयप्रकाश नारायण ने सर्वोदय योजना, कौन सा योजना? सर्वोदय योजना को जो है क्या किया था? आपको शुरू किया था। जी हाँ, तो सर्वोदय सर्वोदय योजना की शुरुआत की थी। अगर बात किया जाए पंचवर्षीय योजना, जी हाँ, तो पंचवर्षीय, जी हाँ, तो पंचवर्षीय योजना की, तो पंचवर्षीय योजना जो है किस मॉडल पे आधारित है? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है हेराड डोमर मॉडल मॉडल पे, किस पे? हेराड डोमर मॉडल पे जो है आधारित है। जी हाँ, तो हेराड डोमर मॉडल पे आधारित है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न में जो है कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा पर्यावरण एवं विकास पर रियो घोषणा की मंजूरी किस वर्ष दी गई? तो रियो घोषणा की मंजूरी जो है आपको कब दी गई? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। कब दी गई? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में जो है वो रियो घोषणा पर मंजूरी दी गई थी। अगर बात किया जाए कि आपको स्टॉकहोम, जी हाँ, तो स्टॉकहोम सम्मेलन, तो स्टॉकहोम सम्मेलन जो है 1972 में हुआ। कब हुआ? 1972 में स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ। लंदन कन्वेंशन, जी हाँ, तो लंदन कन्वेंशन जो है ये भी 1972 में ही हुआ। वियना सम्मेलन, तो वियना सम्मेलन जो है 1985 में हुआ था। कब हुआ था? 1985 में हुआ था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल यानी कि मॉन्ट्रियल सम्मेलन जो है उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ सतासी में मॉन्ट्रियल सम्मेलन हुआ था। क्योटो प्रोटोकॉल, जी हाँ, तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। जी हाँ, तो उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। मॉन्ट्रियल प्रोटेक्शन और क्योटो प्रोटोकॉल दोनों जो है ओजोन के, ओजोन को क्षरण से बचाने का योजना है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है यूएन, जी हाँ, तो यूएन पर्यावरणीय गतिविधि का समन्वयन करने वाले राष्ट्रीय संगठन कौन है? तो राष्ट्रीय संगठन कौन है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। जी हाँ, तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जो है इसका संगठन है। जी हाँ, तो संगठन है। अगर बात किया जाए यूएन की, तो यूएन की स्थापना जो है 1945 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन की स्थापना जो है उन्नीस सौ ईस्वी में की गई थी। आगे की ओर बढ़ेंगे तो अगला प्रश्न जो है हमारा कहा जा रहा है, भारत के पूर्व तट पर, तट में ज्यादातर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? अगर बात की जाए पूर्व तट की तो भारत में पूर्व तट में सबसे ज्यादा जो है वो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। कौन सी पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, जो कि भारत की मुख्य मिट्टी है। जहाँ तो जो कि भारत की मुख्य मिट्टी है। क्या है? भारत की मुख्य मिट्टी है। मैं आपको बता दूं जलोढ़ मिट्टी में जो है नाइट्रोजन, क्या नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी पाई जाती है। क्या पाई जाती है? नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी पाई जाती है, लेकिन फिर भी ये मिट्टी जो है बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ होती है। क्या होती है? उपजाऊ होती है। जी हाँ, तो बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ होती है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जलोढ़ जो है दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? जलोढ़ जो है दो प्रकार के होते हैं। एक होता है नया, क्या होता है नया, और एक होता है पुराना। तो नवीन जलोढ़ यानी कि नए जलोढ़ को जो है क्या कहा जाता है? नवीन जलोढ़ को जो है वो खादर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? खादर कहा जाता है। और पुराने जलोढ़ को जो है बांगड़ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बांगर जो है वो कहा जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है बारी दोआब। ध्यान दीजिएगा, बारी दोआब के बीच का क्षेत्र क्या कहलाता है? जी तो कौन सा है? तो बारी दोआब के बीच का क्षेत्र जो है वो कौन है? तो ब्यास और रावी। जी हाँ, तो ब्यास और रावी नदी के बीच का क्षेत्र जो है वो बारी दोआब है। कौन सा दोआब है? बारी दोआब है। जी हाँ, तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोआब क्षेत्र जो है, दोआब क्षेत्र की जो मिट्टी जो है बहुत ही ज्यादा उपजाऊ होती है। क्या होती है? बहुत ही ज्यादा उपजाऊ होती है। अगर बात की जाए सिंध सागर दोआब, जी हाँ, तो सिंध सागर दोआब की, तो सिंध सागर दोआब जो है सिंध और झेलम नदी, जी हाँ, तो सिंध और झेलम नदी के बीच है। अगर बात की जाए, जी हाँ, तो अगर बात की जाए कि झेलम और चिनाब, जी हाँ, तो झेलम और चिनाब के नदी के बीच में जो है क्या है? चे जेच, जी हाँ, तो जेच दोआब स्थित है। अगर बात किया जाए कि रेचना दोआब, तो रेचना दोआब जो है चिनाब और रावी नदी के बीच, जी हाँ, तो चिनाब और रावी नदी के बीच जो है रेचना दोआब है। कौन सा? रेचना दोआब है। अगर बात किया जाए बिष्ट दोआब, क्या दोआब? बिष्ट दोआब की, तो बिष्ट दोआब जो है आपके किसके किसके बीच? तो ब्यास और सतलज नदी के बीच, जी हाँ, तो ब्यास और सतलज नदी के बीच स्थित है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है? कोलकाता बंदरगाह किस नदी पर स्थित है? तो कोलकाता बंदरगाह की बात की जाए तो कोलकाता बंदरगाह जो है आपको हुगली नदी, जी हाँ, तो हुगली नदी पर स्थित है। जी हाँ, तो हुगली नदी पर स्थित है, जो कि कोलकाता का सबसे बड़ा बंदरगाह है। अगर हुगली नदी की बात की जाए, जिसे भागीरथी या फिर हुगली भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है? भागीरथी जो है इसी नदी को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भागीरथी नदी हुगली नदी को ही कहा जाता है। अगर बात किया जाए हुगली नदी के किनारे कौन कौन सा शहर बसा हुआ है, सबसे पहले तो कोलकाता हो गया, फिर हावड़ा हो जाएगा, फिर आपका क्या हो जाएगा? मुर्शिदाबाद हो जाएगा। ये सब जो है महत्वपूर्ण नदियां शहर जो है वो कोलकाता नदी के किनारे, सॉरी हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, इनमें से कौन सा राज्य पाँच वन आच्छादित प्रदेशों में शामिल नहीं है, यानी कि वन आच्छादित प्रश्न में प्रदेशों में शामिल नहीं है। तो यहाँ पे जो है पंजाब जो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पंजाब जो हो जाएगा वो कृषि प्रदेश है। जी हाँ, तो कृषि प्रदेश है, इसीलिए जो है आपको क्या किया गया है, इसमें जो है शामिल नहीं किया गया वन आच्छादित। अगर बात की जाए सबसे कम, जी हाँ, तो सबसे कम वन आच्छादित वाला अगर राज्य की बात की जाए तो सबसे कम जो है मिजोरम है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद मेघालय। और सबसे अधिक वन आच्छादित में बात की जाए तो पहले हो जाता है मध्य प्रदेश, यानी कि एमपी हो जाता है, उसके बाद होता है एपी अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद हो जाता है छत्तीसगढ़। क्या हो जाता है, छत्तीसगढ़। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है सिंधु और गंगा, जी हाँ, तो सिंधु और गंगा नदी प्रणाली के बीच जल विभाजन कौन सा शहर करता है? जी हाँ, तो कौन सा शहर जो है स्थित है, तो ये जो है आपको अंबाला है। क्या है, अंबाला जो है वो ये जल विभाजन का कार्य करती है। क्या करती है, जल विभाजन का कार्य करती है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार असम में मनाया जाता है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, असम में जो है कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, तो असम में जो है रे रिंगकर, जी तो रोंगकर जो है त्यौहार जो है असम में मनाया जाता है। और असम की और अगर बात की जाए नेग नोगक्रोम, तो नोगक्रोम जो है आपको मेघालय में कहाँ मनाया मनाया जाता है, मेघालय में ये मनाया जाता है। अगर बात किया जाए चिरोबा, जी हाँ, तो चिरोबा उत्सव, तो चिरेवा उत्सव जो है मणिपुर में मनाया जाता है। कहाँ पर मनाया जाता है, मणिपुर में मनाया जाता है। तो आर्चर फुट, आर्चर फुट त्यौहार जो है, जी हाँ, तो ध्यान दीजिएगा आर्चर फुट त्यौहार जो है वो कहीं पे भी नहीं मनाया जाता। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, ये जो है आपका रीजनिंग का प्रश्न है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है कि उस, ध्यान दीजिएगा, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद के साथ वही संबंध है दूसरे पद के साथ संबंधित है। तो ये आपका रीजनिंग का प्रश्न है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, जैसे कि रेडियो आवाज देता है तो टेलीविजन, टेलीविजन क्या करता है, चित्र दिखाता है, तो चित्र दिखाएगा। यहाँ पे रीजनिंग का प्रश्न कुछ ऐड हो गया तो कोई दिक्कत नहीं, इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे जो है उस विकल्प का चयन करें जो बाकी से अलग है। जी हाँ, तो बाकी से अलग है, तो काला पानी, ईंट, चिड़िया और सोना। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो सोना हो जाएगा। ये सारे के सारे जो है अलग है और गोल्ड जो है आपका अलग हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले हम GK के प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विलय विद्युत का चालन नहीं होता, विद्युत का चालक नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो एल्कोहल और ग्लूकोज। तो एल्कोहल और ग्लूकोज जो है क्या करता है, विद्युत का चालन नहीं करता। बाकी के जो है ग्लूकोज और क्षार, यहाँ तो ग्लूकोज और क्षार, एल्कोहल और अम्ल, अम्ल और क्षार, ये सारे के सारे जो हैं विद्युत के सुचालक होते हैं। क्या होते हैं? सुचालक होते हैं। और ये जो है विद्युत का कुचालक हो जाएगा ऑप्शन ए वाला। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है? सौर स्पेक्ट्रम, ध्यान दीजिए सौर स्पेक्ट्रम में बैगनी रंग लाल रंग की ओर, जी हाँ तो लाल रंग की ओर क्या होता है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा विचलन घटता है और अपवर्तनांक भी घट जाता है, यानी कि विचलन भी घट जाता है और अपवर्तनांक भी घट जाता है। जी हाँ तो अपवर्तनांक भी घट जाता है, यानी कि अपवर्तनांक की बात की जाए तो अपवर्तनांक का जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी बाई we. क्या होता है? सी बाई we, यानी कि निर्वात में प्रकाश का वेग और माध्यम में प्रकाश का वेग हो जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जाता है कोई कार किसी या तो किसी समतल सड़क पर त्वरित होकर अपने आरंभिक वेग को चार गुना वेग प्राप्त कर लेती है, तो इस प्रक्रिया में कार की स्थैतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? तो कार की स्थैतिज ऊर्जा जो है वो परिवर्तित नहीं होगी। क्या होगी? कार की स्थैतिज ऊर्जा जो है वो परिवर्तित नहीं होगी। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो physics का क्वेश्चन कहा जा रहा है टू ओम्स और फोर ओम्स के दो प्रतिरोध किसी बैटरी से संयोजित करने पर ये प्रतिरोध हो जाएंगे। तो ये प्रतिरोध क्या होंगे? तो ये प्रतिरोध जो है आपको ध्यान दीजिए श्रेणी क्रम, जी हाँ तो श्रेणी क्रम में संयोजित हो तो इसका धारा समान होगा, यानी कि यह समान धारा प्रवाहित होगी। अगर श्रेणी क्रम में रहेगा तो इसका धारा समान रूप से प्रवाहित हो जाएगी। अगर जो है प्रतिरोध स-, अगर देखिए श्रेणी क्रम किस क्रम में, श्रेणी क्रम में जो है अगर लगाया जाए, किसमें, श्रेणी क्रम में अगर लगाया जाए प्रतिरोध, तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है? तो R S, R S is equal to होता है R one plus R two plus R three हो जाता है। अगर जो है समांतर क्रम में रहे, कैसे रहे, समांतर क्रम में रहे, तो उसका फॉर्मूला जो हो जाता है वन बाई आर एस, जी हाँ तो one by R S is equal to, जी हाँ तो आर पी पैरेलल हो गया ना, R P is equal to क्या हो जाएगा, R P is equal to one by, जी हाँ तो R one by R one plus one by R two plus one by R three, ये फार्मूला होता है समांतर क्रम के लिए, ये होता है आपको श्रेणी क्रम के लिए। किसके लिए? श्रेणी क्रम के लिए होता है। और अगर प्रतिरोध की बात की बात की जाए तो रेजिस्टेंस इज इक्वल टू होता है वोल्टेज, यानी तो वोल्ट बाई एम्पियर होता है। क्या होता है? वोल्ट बाई एम्पियर। प्रतिरोध का एसआई मात्रक जो है वो ओम होता है। क्या होता है? प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है ब्रॉडबैंड एक उच्च स्तरीय क्षमता संचरण प्रौद्योगिकी का उपयोग का कारण कर रहा है, तो कारण कर रहा है तो किसकी वजह से कर रहा है? तो आवृत्ति की व्यापक श्रेणी, यहाँ तो आवृत्ति की व्यापक श्रेणी के कारण जो है ये क्या कर रहा है, प्रसारित कर रहा है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है अगला प्रश्न? तो अगले प्रश्न में जो है कहा जा रहा है किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्न में से किस पर निर्भर नहीं करता है? तो किसी वस्तु पर किया गया कार्य जो है वो वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। जी हाँ, तो वस्तु के द्रव्यमान पर जो है निर्भर नहीं करता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना पर आधारित है? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना पर जो है आपको जनरेटर है। क्या है? जनरेटर जो है विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना पर आधारित है। जी हाँ, तो अगर जनरेटर की बात की जाए तो जनरेटर जो है वो आपको क्या करता है, तो यांत्रिक ऊर्जा को, जी हाँ, तो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, यानी कि आपको मैकेनिकल यानी कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। विद्युत जनित जो है माइकल फैराडे, जी हाँ, तो माइकल फैराडे के सिद्धांत पे, जी हाँ, तो माइकल फैराडे, या तो माइकल फैराडे के सिद्धांत पे ये कार्य करता है। जी हाँ, तो कार्य करता आमीटर के द्वारा जो है विद्युत धारा को मापा, यानी कि विद्युत धारा का मापन करने वाला जो होता है आमीटर होता है। क्या होता है? आमीटर। और वोल्ट मीटर के द्वारा जो है विद्युत विभवांतर, जी हाँ, तो वोल्ट मीटर के द्वारा जो है विद्युत विभवांतर को मापा जाता है। जी हाँ, तो विद्युत विभवांतर को मापा जाता है। और एक होता है गैल्वेनोमीटर। क्या होता है? गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर के जरिए जो है हम लोग अति सूक्ष्म, जी हाँ, तो सूक्ष्म विद्युत धारा का मापन करते हैं, मतलब बहुत कम अगर विद्युत धारा रहेगा, सूक्ष्म विद्युत धारा का मापन जो है वो गैल्वेनोमीटर के द्वारा किया जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो 48 नंबर प्रश्न है। कहा जा रहा है किसी किसी अवतल दर्पण पर चित्र के अनुसार आपतित प्रकाश किरण निम्न में से किस आरेख को सही, देखिए कोई भी अगर किरण आएगा तो सबसे पहले वो क्या करेगा, फोकस से होकर गुजरेगा। कहाँ से होकर गुजरेगा? फोकस से होकर गुजरेगा और तभी जो है वो क्या करेगा, आपका प्रतिबिंब बनाएगा। क्या करेगा? प्रतिबिंब बनाएगा। तो इसके अनुसार जो है देख लीजिए फोकस से होकर कौन सा गुजर रहा है, तो देखिए ए में तो नहीं गुजर रहा है फोकस से होकर के, ये नहीं हो जाएगा। बी में भी फोकस से होकर नहीं गुजर रहा है, सी में भी फोकस से होकर नहीं गुजर रहा है, डी में जो है फोकस से होकर गुजर रहा है, यानी कि सही जो है चित्र डी हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है निम्न में से, या तो निम्न में से कौन सा बिंदु स्रोत से उस पर आपतित प्रकाश का समांतर प्रकाश पुंज बना सकता है, समांतर प्रकाश पुंज बना सकता है। तो अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण दोनों ही जो है समांतर प्रकाश पुंज बनाते हैं या फिर बना सकते हैं। जी हाँ, तो बना सकते हैं। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है zero point two three gram sodium को जल से अभिक्रित करने पर मुक्त हाइड्रोजन का आयतन क्या होगा? तो मुक्त हाइड्रोजन का आयतन जो हो जाएगा, जी हाँ, तो मुक्त हाइड्रोजन का आयतन जो है वो क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर जो है 112, जी हाँ, तो 112 मिली हो जाएगा, जी हाँ, तो 112 मिली हो जाएगा। इसके लिए अगर आपको बात की जाए फॉर्मूले की, तो फॉर्मूला जो है वो बहुत ही ज़्यादा पेचीदा है, तो इसीलिए यहाँ पे हम सिर्फ आपको समीकरण लिख देते हैं, इससे आप समझने का कोशिश कीजिएगा। होता है two N A plus two H two O, अगर जब इसको हम क्या करेंगे अभिक्रित करवाएंगे तो हो जाएगा two N A O H, जी हाँ तो two N A O H plus H two यहाँ पे समीकरण इसका होता है। जी हाँ तो इसका समीकरण ये हो जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है कौन सी मिट्टी, जी हाँ तो कौन सी मिट्टी जो है हिमालय के तीन महत्वपूर्ण नदी प्रणाली गंगा, सिंधु तथा ब्रह्मपुत्रा मिट्टी के जमाव के कारण बनती है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि कोई भी नदी जो है, जी हाँ तो कोई भी नदी जो है जलोढ़ मिट्टी का, किसकी, जलोढ़ मिट्टी का जमाव करती है, इसलिए यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा और जलोढ़ मिट्टी यहाँ का राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है निम्नलिखित में से किस योजना का संबंध वित्त मंत्रालय से नहीं है। तो वित्त मंत्रालय से किस योजना का संबंध नहीं है, तो यहाँ पे जो है ध्यान दीजिएगा कि बी यानी कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का संबंध वित्त मंत्रालय से नहीं है। क्या है? वित्त मंत्रालय से नहीं है। अगर बात की जाए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की, ये जो है पंद्रह जुलाई, यहाँ तो पंद्रह जुलाई 2015 को, कब? 2015 को शुरू किया गया था। कब किया गया था? 2015 को शुरू किया गया था। कौशल विकास योजना में जो है उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए आपको क्या किया जाता था? योजना चालू करवाया जाता था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है भारत के, जी हाँ तो भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? दोनों सदनों के संयुक्त बैठक का प्रावधान किसमें है? तो अनुच्छेद 118 में, जी हाँ तो सॉरी अनुच्छेद 108 में जो है संसद के दोनों सदनों का संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया। जी हाँ तो संसद के दोनों सदनों का संयुक्त बैठक का प्रावधान किया जाता है। और इस दोनों बैठक का जो प्रावधान है वो कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति बुलाता है। कौन बुलाता है? राष्ट्रपति जो है इसको बुलाता है। जी हाँ तो राष्ट्रपति बुलाता है। जी हाँ दोस्तों, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और संयुक्त बैठक की अध्यक्षता जो है, संयुक्त बैठक की अध्यक्षता जो है वो लोकसभा, जी हाँ तो लोकसभा अध्यक्ष करता है। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष जो है इसकी संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है भारत में, जी हाँ तो भारत में वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी का सर्वोच्च दर क्या है? तो भारत में जीएसटी का सर्वोच्च दर जो है वो कितना है? आपको 28% है, यानी कि बी आंसर राइट हो जाएगा। अगर निम्न दर बात की जाए तो निम्न दर जो है क्या है? जीरो प्रतिशत है। क्या है? जीरो प्रतिशत जो है निम्न दर है। अगर इसके दरों की बात की जाए तो पहला दर जो है जीरो है, कितना है? जीरो है। दूसरा है पाँच, जी है दूसरा है पाँच, तीसरा है बारह, क्या है? तीसरा है बारह, चौथा है अट्ठारह और पांचवा है आपका अट्ठाईस। जी हाँ तो अट्ठाईस जो कि सबसे अधिक है, यानी कि जीरो पाँच बारह अठारह बाईस, ये जो है जीएसटी का दर है। जी हाँ तो जीएसटी का दर है। अगर बात की जाए जीएसटी की तो जीएसटी जो है एक जुलाई, कब? एक जुलाई, जी हाँ ध्यान दीजिएगा, एक जुलाई दो हजार सत्रह ईस्वी को शुरू किया गया था। क्या किया गया था? दो हजार सत्रह ईस्वी को शुरू किया गया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है किसी राज्य का राज्यपाल किसके प्रसाद प्रयत्न अपना पद धारण करता है? तो किसके प्रसाद प्रयत्न? तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति। जी हाँ तो भारत के राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न पर जो है भारत का राज्यपाल, किसी भी राज्य का राज्यपाल जो है क्या करता है? अपना पद धारण करता है। यानी कि राज्यपाल को पद ग्रहण की शपथ जो है वो राष्ट्रपति दिलाता है। कौन करता है? राष्ट्रपति दिलाता है, यानी कि भारत के द्वारा ये नियुक्त किया जाता है। और अगर बात किया जाए राज्यपाल का, तो राज्यपाल जो है केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है। और राज्यपाल की नियुक्ति जो है आर्टिकल, जी हाँ तो आर्टिकल एक सौ पचपन के तहत, जी हाँ तो एक सौ पचपन इनके अनुच्छेद एक सौ पचपन के तहत जो है वो क्या करता है? नियुक्त किया जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है? नकटी डैम। जी हाँ तो नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य बिहार के किस जिला में? जी हाँ तो नकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य बिहार के किस जिला में है? तो ये जो है जमुई जिला में है। कहाँ है? जमुई जिला में यह अवस्थित है। इस आ, जो है अभ्यारण्य की स्थापना जो है कब किया गया था? तो इस अभ्यारण्य की स्थापना जो है उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में किया गया था। अगर बात किया जाए कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया था, तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। कब लागू किया गया था? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर को लागू किया गया था। और साथ ही साथ जो है पंद्रह फरवरी, जी हाँ तो पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को पक्षी अभ्यारण्य भी घोषित कर दिया गया था। इसे पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को इसे पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया था। पहले ये डैम था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है बिहार विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? जी हाँ तो बिहार विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष जो थे वो कौन थे? तो श्री अब्दुल बारी। जी हाँ तो श्री अब्दुल बारी जो थे वो बिहार विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे। क्या थे? प्रथम उपाध्यक्ष थे। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है क्रांतिकारी संगठन आजाद दस्ता का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो क्रांतिकारी संगठन आजाद दस्ता का संगठन गठन जो है किसके द्वारा? तो आपके जयप्रकाश नारायण, जी हाँ तो जयप्रकाश नारायण के द्वारा जो है इसका गठन किया गया था। किसके द्वारा? जयप्रकाश नारायण के द्वारा जो है वो आजाद दस्ता का जो है गठन किया गया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगले प्रश्न इसमें इसमें बता दूं कि इसका गठन जो है उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को हुआ था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है राष्ट्र, कौन सा राष्ट्र बिम्स्टेक संगठन का सदस्य नहीं है? जी तो बिम्स्टेक संगठन का सदस्य कौन जो है वो नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों मालदीव जो है बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है। जी हाँ तो बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है। बिम्स्टेक जो है वो पूरा पुराना नाम है। जी हाँ तो बिम्स्टेक जो है पुराना, अगर बिम्स्टेक में सदस्य देशों की संख्या बात की जाए तो बिम्स्टेक में जो है सात देश है। कितने देश हैं? सात देश है। कौन कौन है? तो सबसे पहले हो जाएगा बांग्लादेश। क्या हो जाएगा? बांग्लादेश हो जाएगा। उसके बाद हो जाएगा भारत। क्या हो जाएगा? भारत हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा? श्रीलंका हो जाएगा। उसके बाद जो है क्या हो जाएगा? आपका थाईलैंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थाईलैंड हो जाएगा। उसके बाद जो है आपका हो जाता है कैसा? थाईलैंड हो गया। थाईलैंड के बाद भूटान। क्या होता है? भूटान होता है। उसके बाद नेपाल हो जाता है। इसके जरिए जो है बिम्स्टेक हो जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगले प्रश्न में हम लोग देखेंगे कि क्या पूछा जा रहा है कि प्रधानमंत्री, जी हाँ तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, यह तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शिशु योजना के तहत अनु अनुमेय ऋण अधिकतम राशि कितनी है? तो इसका राशि जो है, जी हाँ तो इसका राशि जो है आपको कितना है? तो आपको पचास हजार इसका अधिकतम राशि है। क्या है? पचास हजार राशि जो है इसका अधिकतम राशि है। और इसको जो है, जी हाँ तो इसको जो है 2015 ईस्वी में, कब? 2015 में जो है इसको शुरू किया गया था। कब किया गया था? 2015 में इसे शुरू किया गया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार, जो है तो देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार की शुरुआत निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी? तो किस वर्ष शुरू की गई थी? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म पुरस्कार की शुरुआत जो है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में की गई थी। और पद्म पुरस्कार की घोषणा जो है गणतंत्र, जी हाँ तो ध्यान दीजिएगा, गणतंत्र दिवस के अवसर पर किया जाता है। जी हाँ तो गणतंत्र दिवस के अवसर पर किया गया था, किया जाता है। और सबसे पहले जो है 1955 में, सबसे पहले 1955 में जो है ये दिया गया था। कब दिया गया था? दिया गया था। और इसे पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्म श्री में बदल करके दिया गया था। जो तो पद्म श्री में बदल करके दिया गया था। और 2022 में जो है, जो 2022 की अगर बात की जाए तो 2022 में जो है वो आपको कितने, चार लोगों को दिया गया। कितने लोगों को दिया गया है? चार लोगों को पद्म पुरस्कार, पद्म विभूषण दिया गया है। सत्रह लोगों को जो है पद्म विभूषण दिया गया है। जी हाँ, तो पद्म विभूषण दिया गया है। और पद्म श्री जो है आपको कितने लोगों को दिया गया है? पद्म श्री जो है 107 लोगों को दिया गया है। अगर बात करें 2023 की, किसकी? 2023 की, तो 2023 में जो है आपको ध्यान दीजिएगा कि छह पद्म विभूषण, कितने? छह पद्म विभूषण, नौ, जी हाँ तो नौ पद्म पद्म विभूषण छः, पद्म भूषण नौ और इक्यानवे लोगों को, किसके लोगों को? इक्यानवे लोगों को जो है पद्मश्री दिया गया। यानी कि टोटल जो है आपको कितना पद्म पुरस्कार की बात की जाए तो 106 लोगों को 2023 में 106 लोगों को जो है वो दिया गया। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है निम्नलिखित में से इन कस्टडी उपन्यास किसने लिखा है? तो इन कस्टडी उपन्यास जो है अनीता देसाई ने लिखा है। किसने लिखा है? अनीता देसाई ने जो है इन कस्टडी उपन्यास लिखा है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है प्रख्यात संगीतकार अरविंद पारिख निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो अरविंद पारिख जो है वो सितार से संबंधित है। किससे संबंधित है? सितार से संबंधित है। कौन? आपके अरविंद पारिख। जी हाँ, तो अरविंद पारिख जो हैं वो सितार से संबंधित हैं। अगर बात की जाए तो 2018 में, जी हाँ, तो 2018 में तीसरा सर्वोच्च पुरस्कार यानी कि तीसरा सर्वोच्च पुरस्कार यानी कि पद्म पुरस्कार, जी हाँ, तो पद्म पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया था, यानी कि पद्म विभूषण दिया गया था इन्हें। अगर बात किया जाए 2023 में, 2023 में जो है तबला वादक, जी हाँ, तो तबला वादक जो थे आपके जाकिर हुसैन जी को, जी हाँ, तो जाकिर हुसैन जी को जो है भारत का दूसरा सर्वोच्च पुरस्कार पद्म विभूषण दिया गया था। जी हाँ, तो पद्म विभूषण दिया गया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, किस, जी हाँ, तो किस राजवंश के शासन काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है? जी हाँ, तो स्वर्ण काल कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा गुप्त वंश। जी हाँ, तो गुप्त वंश के काल को जो है भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है। जी हाँ, तो अगर बात की जाए गुप्त वंश की स्थापना, तो गुप्त वंश की स्थापना जो है श्रीगुप्त ने किया था। किसने किया था? श्रीगुप्त ने किया था। जी हाँ, तो श्रीगुप्त ने किया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तुम्हारा अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है कि वित्त विधेयक को, जी हाँ, तो वित्त विधेयक को प्रस्तुत करने के कितने दिन के भीतर संसद पारित किया जाना होता है? जी हाँ, तो कितने दिन के भीतर जो है संसद में पारित किया जाना होता है? तो ये पचहत्तर दिन के अंदर, जी हाँ, तो पचहत्तर दिन के अंदर जो है संसद में पारित करना होता है। अगर पारित नहीं किया जाएगा तो वो जो है आपको क्या है विधेयक जो है वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, निरस्त कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी है? जी हाँ, तो भारत की साक्षरता दर जो है वो कितनी है? तो मैं आपको बताऊं दोस्तों, भारत की साक्षरता दर जो है वो क्या है, 74.04 प्रतिशत। कितना है? 74.04 प्रतिशत है। अगर पुरुष साक्षरता दर की बात की जाए, जी हाँ, तो मेल साक्षरता दर की बात की जाए, पुरुष साक्षरता दर की बात की जाए तो पुरुष साक्षरता दर जो थी वो 82.14 प्रतिशत थी। अगर फीमेल साक्षरता दर यानी कि महिला लिटरेसी रेट की बात की जाए, यानी कि फीमेल लिटरेसी रेट की बात की जाए तो चौंसठ पॉइंट फोर सिक्स, जी हाँ, तो चौंसठ पॉइंट, जी हाँ, तो ध्यान दीजिएगा, चौंसठ पॉइंट फोर सिक्स जो था वो फीमेल लिटरेसी रेट था। जी हाँ, तो फीमेल लिटरेसी रेट था। अगर बात की सबसे अधिक साक्षर जिला कौन था? तो केरल था। जी हाँ तो सबसे अधिक साक्षर जिला कौन था? केरल था। सबसे न्यून साक्षर जिला कौन था? तो बिहार था। कौन था? बिहार था। अगर अगर बात किया जाए केंद्र शासित प्रदेश में तो लक्षद्वीप जो है, जी हाँ तो लक्षद्वीप जो है वो सबसे अधिक साक्षर केंद्र शासित प्रदेश है। सबसे कम की बात की जाए तो दादर नगर हवेली, जी हाँ तो दादर नगर हवेली जो है वो सबसे कम साक्षर केंद्र शासित प्रदेश था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है कृष्ण राज सागर, जी हाँ तो कृष्ण राज सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो कृष्ण सागर राज बांध जो है वो किस नदी पर? तो आपको कृष्णा नदी पर, सॉरी दोस्तों कावेरी नदी पर। किस नदी पर? कावेरी नदी पर बनाया गया। और कहाँ है ये? जो है कर्नाटक में है। कहाँ है? कर्नाटक में ये स्थित है। कहाँ है? कर्नाटक में स्थित है। और ये बांध जो है, जहाँ तो ये बांध जो है 1932 ईस्वी कब बनाया गया था? 1932 ईस्वी को बनाया गया था। जी हाँ तो बत्तीस, उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी को बनाया गया था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है लाइफ ऑफ पाई। जी हाँ तो लाइफ ऑफ पाई नामक उपन्यास के लेखक कौन है? तो लाइफ ऑफ पाई उपन्यास के लेखक जो हैं वो कौन है? यान मार्टेल। जी हाँ तो यान मार्टेल जो हैं लाइफ ऑफ पाई उपन्यास के लेखक हैं। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है भारत की संप्रभुता, एकता, अखंडता बनाए रखना, उनकी रक्षा करना है। तो उसकी रक्षा करना क्या है? तो उसकी रक्षा करना जो है मैं आपको बताऊं दोस्तों, ये जो है मौलिक कर्तव्य है। जी हाँ तो मौलिक कर्तव्य है। अगर बात किया जाए, जी हाँ तो अगर बात किया जाए मौलिक कर्तव्य की, तो वर्तमान में मौलिक कर्तव्य की संख्या ग्यारह है। कितना है? ग्यारह। अगर पहले बात किया जाए तो पहले जो है हमारा दस था। जी हाँ तो पहले जो है हमारा दस था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। जी हाँ तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने उन्नीस सौ उन्नीस में जालियांवाला बाग घटना की जांच के लिए किस समिति का गठन किया था? तो किस समिति का गठन किया था? तो इसका राइट आंसर जो है हंटर समिति। कौन सी समिति? हंटर समिति का जो है वो गठन किया गया था। जी हाँ तो हंटर समिति का गठन किया गया था। अगर बात किया जाए जालियांवाला बाग हत्याकांड तो तेरह अप्रैल, जी हाँ तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, जी हाँ तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को यह घटना घटा था। जी हाँ तो जो कि अमृतसर में घटा था। कहाँ घटा था? अमृतसर के जालियांवाला बाग, जालियांवाला बाग नामक स्थान पे ये घटा था। जी हाँ तो जालियांवाला बाग स्थान पे घटा था। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है कूना, ध्यान ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कूना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। कूना जो है वो निम्नलिखित में किस देश की मुद्रा है? तो कूना जो है वो किस देश की मुद्रा है? तो कूना जो है क्रोएशिया की मुद्रा है। क्या है? कूना जो है क्रोएशिया की मुद्रा है। अगर बात किया जाए, जी हाँ तो अगर बात किया जाए ये जो है यूरो मुद्रा अपनाने वाला, जी हाँ तो यूरो मुद्रा अपनाने वाला बीसवां देश है। जहाँ जहाँ दोस्तों यूरो मुद्रा अपनाने वाला बीसवां देश है। इसने 2023 ईस्वी में, जहाँ तो 2023 ईस्वी में यूरो को अपना मुद्रा अपनाया है। जहाँ तो यूरो को अपना मुद्रा अपनाया। अगर बात किया जाए ऑस्ट्रेलिया, जहाँ तो ऑस्ट्रेलिया का मुद्रा क्या है? यूरो है। क्या है? ऑस्ट्रेलिया का मुद्रा क्या है? यूरो है। अंगाला, जहाँ तो अंगोला का मुद्रा क्या है? क्वाजा है। क्या है? क्वाजा है। अगर बात किया जाए सऊदी अरेबिया, जहाँ तो सऊदी अरेबिया की मुद्रा क्या है? तो ये है रियाल। क्या है? रियाल है। अगर बात किया जाए यूएई, यहाँ तो यूएई संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा क्या है? तो दिरहम है। क्या है? दिरहम है। अगर बात किया जाए कि उज्बेकिस्तान की मुद्रा क्या है? तो उज्बेकिस्तान की मुद्रा सोम है। क्या है? सोम है। अगर बात किया जाए केन्या, जी हाँ तो केन्या की मुद्रा क्या है? तो सिमिल सिलिंग है। जी हाँ तो सिलिंग है जो है वो केन्या की मुद्रा। अगर बात किया जाए स्वीडन की मुद्रा क्या है? तो स्वीडन की मुद्रा जो है वो कोरोना है। क्या है? कोरोना स्वीडन की मुद्रा है। बढ़ेंगे अगले, अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन के निर्णय का वास्तविक कारण किसे माना जाता है? तो वास्तविक कारण जो है वो किसे माना जाता है? अंग्रेजों की फूट डालो और राज करो की नीति। जहाँ तो अंग्रेजों की जो नीति थी फूट डालो और राज करो की नीति जो है वो ये बहुत ही ज्यादा निर्णायक यानी कि वास्तविक कारण बताया जाता है। अगला प्रश्न जो है वो बताया जा रहा है कि इनमें से, जी हाँ तो इनमें से कौन सा जल डमरू मध्य रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका के एक राज्य के बीच स्थित है? जहाँ तो एक राज्य के बीच स्थित है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा बेरिंग जल डमरू मध्य। जहाँ तो बेरिंग जल डमरू मध्य जो है वो किसके संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच और किसके रूस के मध्य स्थित है। अगर जो है बात की जाए पाक जल डमरू मध्य, यहाँ तो ध्यान दीजिएगा पाक जल डमरू मध्य की, तो पाक जल डमरू मध्य जो है वो पाक की खाड़ी, या तो पाक की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी, या तो पाक की खाड़ी और बंगाल की खाड़ी को अलग करता है। अगर बात किया जाए, जी हाँ तो अगर बात किया जाए डोवर जल संधि की, तो ये इंग्लिश चैनल, जी हाँ तो इंग्लिश चैनल और, या तो इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को अलग करता है, जी हाँ तो उत्तरी सागर को अलग करता है। अगर बात किया जाए मैगलन, ध्यान दीजिएगा मैगलन, तो मैगलन जो है वो आपको जल संधि चिली में अवस्थित है। कहाँ स्थित है? चिली में अवस्थित, जो कि प्रशांत महासागर और दक्षिण महासागर, जी हाँ तो पैसिफिक ओशियन और साउथ ओशियन को क्या करता है? अलग करता है, यानी कि उत्तरी सागर को अलग, सॉरी उत्तरी सागर को नहीं, दक्षिणी अटलांटिक सागर को ये अलग करता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है कि द्वीप समूह, जी हाँ तो द्वीप समूह टिएरा डेल फुएगो, जी हाँ तो टिएरा डेल फुएगो जो है स्थित है। तो ये कहाँ स्थित है? तो टिएरा डेल फुएगो जो है आपको कहाँ स्थित है? तो आप मैं आपको बताऊं दोस्तों कि ये दक्षिण अमेरिका में स्थित है। कहाँ स्थित है? दक्षिण अमेरिका में स्थित है। अगला प्रश्न है अफ्रीकी देश घाना की राजधानी कहाँ है? जी हाँ तो घाना की राजधानी जो है वो कहाँ है?
तो घाना देश की राजधानी जो है वो कहाँ है? आपको आकरा है। क्या है? आकरा। अकरा जो है वो घाना देश की राजधानी है। जी हाँ, तो अकरा जो है वो घाना देश की राजधानी है। अस्मारा की बात की जाए तो इटीरिया, जी हाँ, तो इट्रिटिया की राजधानी जो है अकारा है। मपूतो की राजधानी की मपूतो की बात की जाए तो मोजाम्बिक की राजधानी मपूतो है। अगर डकार की बात की जाए तो सेनेगल की राजधानी जो है वो डकार है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है मंगोलिया देश, जी हाँ, तो मंगोलिया देश निम्न में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो मंगोलिया जो है वो किस महाद्वीप में स्थित है? तो मंगोलिया जो है, जी हाँ, तो मंगोलिया जो है आपको किस महाद्वीप में स्थित है? तो आपका हो जाएगा एशिया महाद्वीप में। कौन हो जाएगा? एशिया महाद्वीप में जो है मंगोलिया स्थित है। जी हाँ, तो मंगोलिया जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है। अगर मंगोलिया की राजधानी की बात की जाए तो उलान बटोर, जी हाँ, तो उलान बटोर जो है मंगोलिया की राजधानी है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है बिहार पंचायत राज अधिनियम कब पारित किया गया? जी हाँ, तो बिहार पंचायत राज अधिनियम कब पारित किया गया? तो बिहार पंचायत राज अधिनियम जो है 2006 को पारित किया गया। कब पारित किया गया? 2006 को जो है ये पारित किया गया। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है काम के बदले अनाज, ध्यान दीजिएगा, काम के बदले अनाज कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना का में प्रारंभ किया गया था? तो किस पंचवर्षीय योजना में काम के बदले अनाज कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था? तो ये जो है आपको पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है ये प्रारंभ किया गया था। और ये पांचवी पंचवर्षीय योजना की बात की जाए तो पांचवी पंचवर्षीय योजना जो है 1974 से 1978 तक चला था। कब चला था? 1974 से 78 तक चला था। और इसमें जो है गरीबी उन्मूलन पर जोर दिया गया था। क्या दिया गया था? गरीबी उन्मूलन पर जोर दिया गया था। अगला प्रश्न है अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022 नाम रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला राज्य कौन है? तो सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला राज्य की बात की जाए तो ये आपका हो जाएगा आपका कौन सा? आपका मध्य प्रदेश। जी हाँ, तो मध्य प्रदेश जो है वो सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला राज्य हो जाएगा 2022 के अनुसार। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? जी हाँ, तो कौन सा देश जो है वो करने वाला है? तो इसका राइट आंसर जो है भारत। जी हाँ, तो भारत जो है 2023 में आईसीसी का मेजबानी कर चुका है। जी हाँ, तो कर चुका है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, जी हाँ, तो अगला प्रश्न जो कहा जा रहा है बिहारी पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो बिहारी पुरस्कार की बात की जाए, जी हाँ, तो बिहारी पुरस्कार की बात की जाए तो ये जो है साहित्य से संबंधित है। जी हाँ, तो साहित्य से संबंधित है। बिहारी पुरस्कार की बात की जाए तो ये जो है आपको के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा, जी हाँ, तो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। जी हाँ, तो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा जो है बिहारी पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है कौन सा राज्य, ध्यान तो ध्यान दीजिएगा, कौन सा राज्य महिला एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 की मेजबानी करने के लिए तैयार है। जी हाँ, तो मेजबानी करने के लिए जो है वो तैयार है। तो इसका राइट आंसर जो है झारखंड। जी हाँ, तो झारखंड जो है महिला एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 की मेजबानी करने के लिए जो है वो तैयार है। अगर बात किया जाए तो ये कैवा है, अगर पद क्रम के अनुसार बात की जाए तो ये ग्यारहवा है। क्या है? ग्यारहवा क्रम है इसका। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वह कहा जा रहा है सात्विक साईराज, क्या तो सात्विक साईराज, रेक्की रेड्डी और चिराग शेट्टी किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ तो ये जो है किस खेल से संबंधित है? तो इसका इनका खेल की अगर बात की जाए तो इनके खेल की अगर जो बात किया जाए तो ये जो है, जी हाँ, तो ये जो है आपके किस खेल से हैं? तो ये जो है बैडमिंटन से संबंधित। किससे संबंधित है? बैडमिंटन से ये संबंधित है। जी हाँ, तो बैडमिंटन से ये संबंधित है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2023 में भारत का स्थान क्या है? जी हाँ, तो भारत का स्थान जो है वो क्या है? तो एक सौ छब्बीसवां है। क्या है? भारत का स्थान जो है उन एक सौ छब्बीसवां है। विश्व खुशहाली रिपोर्ट के अनुसार एक सौ छब्बीसवां है। जी हाँ दोस्तों, एक सौ छब्बीसवां है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है कि एक जिला एक उत्पाद, या तो एक जिला एक उत्पाद किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ किया गया है? जी हाँ, तो किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो ग्राम विकास मंत्रालय के द्वारा जो है क्या किया गया है? एक जिला एक उत्पाद जो है वो प्रारंभ किया गया। अगर बात किया जाए, जी हाँ, तो अगर बात किया जाए कब प्रारंभ किया गया तो 2018 को। कब किया गया? 2018 को जो है यह प्रारंभ किया गया। अगला प्रश्न जो है मैथ का प्रश्न है, इसको स्किप करेंगे, बढ़ेंगे आगे। तो हमारा अगला प्रश्न जो है वो 101 में कहा जा रहा है निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा उपधातु का गुणधर्म है? जी हाँ, तो कौन जो है उपधातु का गुणधर्म है? तो जी हाँ, तो, तो अगर उपधातु की गुणधर्म की बात की जाए तो आघातवर्तनीयता, आघातवर्तनीयता नहीं है, तन्य नहीं है और धनात्मक। जी हाँ, तो धनात्मक की बात की जाए, जी हाँ, तो ध्यान दीजिएगा कि धनात्मक की बात की जाए तो यहाँ पे धनात्मक नहीं होगा। अर्धचालक, जी हाँ, तो अर्धचालक जो है वो उपधातु का गुण नहीं, गुणधर्म है। जी हाँ, तो अर्धचालक जो है उपधातु का गुण धर्म है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है किन कार्बनिक यौगिक के नाम में, जी हाँ, तो नाम में प्रत्यय अल जुड़ा हुआ है। जी हाँ, तो जुड़ा हुआ होता है। तो इसका राइट आंसर की बात की जाए, जी हाँ, तो अगर राइट आंसर की बात की जाए तो इसका बी जो है एल्डिहाइड जो है इसमें अल जुड़ा हुआ है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है निम्नलिखित में से किस तत्व का लवण प्राय नीले रंग का होता है? तो नीले रंग की बात की जाए इसका राइट आंसर जो है डी हो जाएगा, यानी कि डी जो है आपको नीले, यानी कि कॉपर का जो लवण होता है वो नीले रंग का होता है। जी हाँ, तो नीले रंग का होता है। तांबा को जो है उत्कृष्ट धातु क्या कहा जाता है? उत्कृष्ट धातु कहा जाता है। जी हाँ, तो उत्कृष्ट धातु कहा जाता है। अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है नींबू का पीएच मान लगभग होता है। तो नींबू का पीएच मान जो है लगभग कितना होता है? तो नींबू का पीएच मान जो है लगभग दो होता है। क्या होता है? दो होता है, यानी कि नींबू का एक्यूरेट पीएच मान जो है टू पॉइंट टू होता है। अगर मानव रक्त की बात की जाए, जी हाँ, तो मानव रक्त की बात की जाए तो इसका पीएच मान जो है 7.3 से लेकर के 7.4 होता है। कितना होता है? 7.4 होता है। आंसू की बात की जाए, क्या किया जाए? आंसू की बात की जाए तो इसका पीएच मान 7.4 यानी कि 6.5 से लेकर के 7.6 तक होता है, बीच में होता है। और मानव के मूत्र का, जो है तो मूत्र का पीएच मान की बात की जाए तो इसका पीएच मान जो है वो क्या होता है आपको 4.8, जी हाँ, तो 4.8 से लेकर के 8.46 तक होता है। और अगला है ठंडा पेय, या तो ठंडा पेय पदार्थ का जो है पीएच मान जो होता है वो क्या होता है? टू से लेकर फोर तक होता है। और गैस्ट्रिक जूस, यहाँ तो गैस्ट्रिक जूस का पीएच मान जो है वन से थ्री तक होता है। और विनेगर, यहाँ तो विनेगर का आपका क्या होता है? विनेगर का आपका पीएच मान जो है वो क्या होता है? दो टू पॉइंट फोर से लेकर के थ्री पॉइंट फोर तक होता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है मिश्रण का निर्माण, जी हाँ, तो मिश्रण के निर्माण किस प्रकार के तत्वों के संयोग से होता है? तो मिश्रण का निर्माण किस प्रकार के तत्वों के संयोग से होता है? तो ठोस द्रव और गैस, या तो ठोस द्रव और गैस, इनसे जो है मिश्रण का निर्माण होता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है zero point zero two gram अणु हाइड्रोजन का एनटीपी का आयतन क्या होगा? तो एनटीपी का आयतन जो है क्या हो जाएगा? 448 मिली हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 448 मिली हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है रसायन परिवर्तन के साथ होता है। तो रसायन परिवर्तन के साथ क्या होता है? तो नए प्रकार के पदार्थ का निर्माण भी होता है, निकाय के एक एंथैल्पी का निर्माण परिवर्तन होता है, पदार्थ के रासायनिक गुण में परिवर्तन भी होता है। यानी कि यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न जो है <clears throat> कहा जा रहा है आवर्त सारणी में किसी तत्व की स्थिति उस मौजूद फिल इन द ब्लैंक की संख्या पर निर्धारित करती है, यानी कि किसके किस पर निर्धारित जो है वो करती है। तो इसका राइट आंसर जो है आपको प्रोटॉन पर, किस पर? प्रोटॉन पर जो है वो निर्धारित की जाती है। अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग मच्छरों द्वारा फैलता है? तो कौन सा रोग जो है मच्छरों द्वारा फैलता है? तो फाइलेरिया जो है मच्छरों द्वारा फैलता है। जी हाँ, तो फाइलेरिया जो है मच्छरों द्वारा फैलता है। इसे जो है हाथी पांव भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हाथी पांव भी जो है इसे, इस रोग को कहा जाता है। जी हाँ, तो हाथी पांव भी कहा जाता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कहा जा रहा है कि यदि मेढक टिड्डे को खा जाए तो ऊर्जा स्थानांतरण किस दिशा में होगा? जी हाँ, तो किस दिशा में हो जाएगा? तो ध्यान दीजिएगा, ये ऊर्जा स्थानांतरण जो है प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीय उपभोक्ता के दिशा में होगा। जी हाँ, तो प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीय उपभोक्ता के दिशा में हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है कह रहा है छुई मुई का पौधा किस कुल से, किस कुल का सदस्य है? तो छुई मुई का जो पौधा है मिमोसैसी, जी हाँ, तो मिमोसैसी कुल का ये पौधा। अगर बात की जाए कि आपको कौन सा मटर का पौधा, जी हाँ, तो मटर का पौधा जो है किस कुल का पौधा है? तो साग के कुल का। कौन सा? साग के कुल का ये मटर का पौधा होता है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न जो है वो कहा जा रहा है पौष्टिक, जी हाँ, तो पौष्टिक व्रण, जी हाँ, तो व्रण के जीवाणु का पता लगाने के लिए वैज्ञानिक का नाम था। जी हाँ, तो पता लगाने वाले वैज्ञानिक का नाम जो है वो क्या था? तो रॉबन बेरी, जी हाँ, तो रॉबिन बैरेन और बैरी मार्शल, ये दोनों जो थे वो क्या थे? पेप्टिक व्रण के पता लगाने वाले क्या थे? वैज्ञानिक थे। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है किसी परितंत्र में अपघटक, जी हाँ, तो अपघटक जो है वो क्या होते हैं? तो जैविक पदार्थ को कार्बनिक रूप में बदल देते हैं। क्या करते हैं? जैविक पदार्थ को जो है वो क्या करते हैं? कार्बनिक रूप में बदल देते हैं। अगला प्रश्न है केब रोग का दूसरा नाम क्या है? जी हाँ, तो केब रोग का दूसरा नाम जो है वो क्या है? तो रेटिकुलो एंडी एंडोथीलियोसिस, जी हाँ, तो रेटिकुलो एंडो एंडोथेलियस जो है वह केब रोग का दूसरा नाम। अगला प्रश्न जो है हेपेटाइटिस ई के विषाणु किसके द्वारा स्थानांतरित होते हैं? तो हेपेटाइटिस ई के विषाणु जो है वो जल के द्वारा, किसके द्वारा? जल के द्वारा जो है स्थानांतरित होते हैं। बढ़ेंगे अगले प्रश्न। तो दोस्तों आज हमारा इतना ही GK का प्रश्न है। तो दोस्तों आप लोग बताइए, जी हाँ, तो आप लोग बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। जी हाँ, तो आप लोग बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, ज़्यादातर लोगों को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। जिन लोगों ने हमारे चैनल नियर बाय Study को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर, जी हाँ, तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे साथ बगल वाला बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पहले आप लोगों को मिल सके। और दोस्तों हमारा अगला वीडियो यानी कि सेट नंबर थ्री, जी हाँ, तो सेट नंबर थ्री जो है जल्द ही आएगा। जी हाँ, तो जल्द ही आएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में।